हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो रिसेंट टाइम्स में बहुत सारे लोग ऑप्शंस राइटिंग के प्रति अट्रैक्ट हो रहे हैं और सोच रहे हैं कि ऑप्शंस राइटिंग से हमें इजी मनी मिल जाएगा। ऑप्शंस राइटिंग आपको काफ़ी हद तक इजी मनी देता है, लेकिन आप जितना एक दो महीने में कमाते हो, एक गलत डिसीजन वो सारा प्रॉफिट आपको लेके चला जाएगा और अल्टीमेटली आपको अच्छा खासा नुकसान में डाल देगा। तो अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हो तो आपको कम से कम गलती करना है, क्योंकि एक गलती का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए जो नए नए लोग ऑप्शंस राइटिंग में उतरे हैं वहाँ पे आपके लिए TRAP भी बिछाया जाता है, तो आपको उससे भी बच के रहना है। तो आज हम इस वीडियो में उसी के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो जो लोग कॉल राइटिंग करते हैं या पुट राइटिंग करते हैं, यानी जो लोग CALL OPTION सेल करते हैं और PUT OPTION सेल करते हैं, वो कब और कैसे TRAP होते हैं और उस TRAP से कैसे बच सकते हैं, वो सब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए। तो अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो आपको सिर्फ एक चीज़ पे फोकस नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आप चार्ट देख के ऑप्शंस राइटिंग नहीं कर सकते हैं। आपको यहाँ पे मल्टीपल चीज़ एक साथ ध्यान में रखना होगा। जैसे सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट देखेंगे, चार्ट के साथ साथ यहाँ पे हम क्या देखेंगे, यहाँ पे हम विक्स पे भी नज़र बना के रखेंगे कि विक्स में क्या कुछ हो रहा। उसके साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम ऑप्शन चेन भी देखेंगे और तीनों के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। ऑप्शन चेन के बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, कब क्या है नहीं है, सारा डिटेल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। नहीं है तो इन सब के ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, वो सारा वीडियो आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये तीन चीज़ देखना होता है और इस तीन चीज़ के बेसिस पे आप सटीक अपने लिए ऑप्शन राइटिंग का लेवल फाइंड कर सकते हैं, कहाँ पे कर सकते हैं वो सब कुछ आइडिया मिल जाएगा। साथ ही साथ TRAP से भी आप बच सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम प्राइस एक्शन पे आए, यानी निफ्टी के डेली चार्ट पे आए, और अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो यहाँ पे आपको लॉन्गर टाइम फ्रेम वाला चार्ट देखना पड़ेगा। आपको पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, थर्टी मिनट वाला टाइम फ्रेम वाला चार्ट देखना छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे जो भी कुछ भी आइडिया आता है वो इमेच्योर हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। हम ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो हमें मेच्योर इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसके लिए हम हायर टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे आएंगे। इसलिए यहाँ पे हम निफ्टी के डेली टाइम फ्रेम पे आए। अब देखिए यहाँ पे हमने कुछ लाइन ड्रॉ किया है। ये जो लोअर लाइन है ये क्या है, ये हमारा एक सपोर्ट लेवल है किसी पार्टिकुलर टाइम के लिए। ये हमारा क्या है, ये हमारा एक रेसिस्टेंस लाइन है।
इससे ऊपर भी एक ये हमारा क्या है, ये भी हमारा रेसिस्टेंस लाइन है। इन सब का क्या इंपॉर्टेंस है और ये सब मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, बस थोड़ी देर इंतजार कीजिए, सारा कुछ समझ में आ जाएगा। अब देखिए ऑप्शंस राइटिंग हमें कहाँ पे नहीं करना, सबसे पहले वो सीखना होगा अगर आपको TRAP से बचना है तो। सबसे पहले अगर प्राइस आपका किसी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के पास ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पे आपको क्या करना, ऑप्शंस राइटिंग करना अवॉइड करना है। क्यों अवॉइड करना, उसके पीछे का रीजन आपको भी समझ में आना चाहिए। मैं कुछ भी बताता हूँ या कोई भी कुछ भी बताता, डायरेक्ट उसकी बातों पे बिलीव मत कीजिए। रीजन देखिए, खुद से एनालाइज कीजिए, खुद से चार जगह चेक कीजिए, फिर आपको जो सही लगता है उसके बेसिस पे आप काम कर सकते हैं। किसी पे ब्लाइंड ट्रस्ट मत कीजिए, चाहे मैं ही क्यों ना हो। अब देखिए यहाँ पे हमें ऑप्शंस राइटिंग करना अवॉइड क्यों करना, क्योंकि सपोर्ट लेवल के पास आने के बाद क्या हो सकता है, दो ही काम हो सकता है। आइदर प्राइस इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा, जैसे ही प्राइस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा फ्रेश एंट्री आता हुआ दिखेगा। एज ए रिजल्ट क्या होगा, मार्केट आपका वोलेटाइल होगा, यानी मार्केट में वॉलेटिलिटी इंक्रीज होगा और ऑप्शंस राइटर को वही नहीं चाहिए, ऑप्शंस राइटर को वॉलेटिलिटी नहीं चाहिए, ऑप्शंस राइटर को चाहिए लेस वोलेटाइल मार्केट। उसी में ऑप्शंस राइटर पैसा बनाता है, वॉलेटिलिटी आता है तो ऑप्शंस राइटर को नुकसान होता है, लॉस होता है। तो इसलिए जब सपोर्ट लेवल के पास आता है, आइदर सपोर्ट लेवल ब्रेक करेगा या नहीं तो यहाँ से शार्प रिवर्सल दिखा के प्राइस ऊपर साइड की तरफ जाएगा, और अगर रिवर्सल भी दिखाता है तो वहां पे भी हमें फ्रेश एंट्री देखने को मिलेगा। एज ए रिजल्ट प्राइस आपका तेजी से ऊपर साइड की तरफ जाएगा। तो अगर प्राइस सपोर्ट लेवल के पास ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पे हमें option writing, option selling avoid करना। अगर आप यहाँ पे OPTION SELLING करेंगे तो TRAP में फंसने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। यहाँ पे आप OPTION SELLING करके प्रॉफिट बना भी सकते हो, कई बार प्रॉफिट बनाओगे, लेकिन जब एक बार नुकसान देगा ना तो वो सारा का सारा प्रॉफिट आपका लेके भाग जाएगा। इसलिए आपको ये सारा कुछ देखना है कि यहाँ पे आपको अवॉइड करना। सिमिलरली जब प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास रहेगा तो यहाँ पे भी दो चीज़ हो सकता है, रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, ऊपर निकलेगा तो वोलेटाइल होगा, और जब यहाँ से रिवर्सल लेगा तो वोलेटाइल होगा, और इस टाइम पे हमें नहीं करना है क्योंकि देखिए सोलह चार सौ का लेवल है, इसको जब ब्रेक नहीं किया तो यहाँ से नीचे आने में कितना टाइम लगा है, यहीं पे देख सकते हैं, यहाँ से लगभग इसको दो दिन का टाइम लगा, ये पंद्रह आठ सौ के लेवल पे आ गया। और आप चाहो सोलह हज़ार का ऑप्शन सेल करो या फिर पंद्रह नौ सौ या पंद्रह आठ सौ का ऑप्शन सेल करो, आपका जो OPTION SELLING का जो लेवल है वो काफ़ी हद तक रिस्क पे आता हुआ दिखेगा। तो अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमें सपोर्ट लेवल के पास भी नहीं करना है, ना ही रेजिस्टेंस लेवल के पास करना है, तब OPTION SELLING कहाँ पे करना है, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। OPTION SELLING करना है जब मार्केट आपका एक पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड कर रहा हो ना, तो उस टाइम पे मार्केट जब बीच में हो तो ये परफेक्ट टाइम होता है ऑप्शन सेल करने का, ऑप्शन राइटिंग करने का, ये हमें परफेक्ट टाइम अपॉर्चुनिटी देता है। क्यों?
क्योंकि जब बीच में रहता है इसके बाद सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास जाने में ये टाइम लगा सकता है, एक या दो दिन का टाइम लगा सकता है। अगर एक या दो दिन का टाइम लगाया और सपोर्ट लेवल को भी ब्रेक करने में एक या दो दिन का टाइम लगाया तो तब तक क्या होगा, तब तक हमारा एक्सपायरी आ जाएगा और ओवरऑल हम प्रॉफिट में आ जाएंगे। और इसको ब्रेक करने में एक से दो दिन का टाइम भी लगाए तो भी हमारा जो ऑप्शंस राइटिंग वाला पोजीशंस होगा वो एम टू एम में प्रॉफिट में आ जाएगा। इसलिए जब इसके बीच में रहता है तब हम क्या करेंगे, ऑप्शंस राइटिंग प्रेफर करेंगे। पहला पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है, अगर मार्केट आपका रेंज बाउंड है तो जब रेंज के बीच में रहेगा तब आपको ऑप्शंस राइटिंग प्रेफर करना। उसके साथ साथ हम आगे और भी देखेंगे, आगे और भी चार्ट पे आएंगे, उससे पहले हम इसको विक्स को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम विक्स पे आ रहे हैं, देख सकते हैं इंडिया विक्स का डेली चार्ट है। अगर आप ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो विक्स पे भी नज़र बना के रखना पड़ेगा और विक्स का क्या इंपैक्ट होता है मार्केट पे वो भी आपको समझना पड़ेगा, और इसके ऊपर भी हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, नहीं देखा तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे भी हम क्या ड्रॉ करेंगे, सबसे पहले एक एवरेज सपोर्ट लेवल डेवलप करेंगे और एवरेज रेजिस्टेंस लेवल डेवलप करेंगे। और विक्स में जो हमने सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल लिया है देख सकते हैं 2021 से लिया, मतलब लगभग 18 मंथ्स का हमने सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल लिया है। अब यहाँ पे देखिए, जब प्राइस आपका सपोर्ट लेवल के पास रहेगा तब यहाँ पे आपको ऑप्शंस राइटिंग अवॉइड करना। यहाँ पे जो ट्रेडिशनल मेथड होता है, सारे लोग बोलते हैं कि जब विक्स आपका लो रहे तब आप ऑप्शंस राइटिंग करो, मैं बोलता हूँ वहाँ पे मत करो। अब जो ट्रेडिशनल मेथड है मैं उसके अगेंस्ट क्यों जा रहा हूँ, उसके पीछे का लॉजिक है वो आपको समझने की कोशिश करना है। देखिए जब विक्स आपका सपोर्ट लेवल के पास आएगा तो देखिए सपोर्ट लेवल के पास विक्स आने के बाद कितना टाइम रुका है, ज़्यादा टाइम नहीं रुका। अल्टीमेटली इसके बाद क्या होता है, विक्स आपका अप साइड की तरफ जाता है, यानी विक्स जब नीचे से ऊपर जाएगा तो क्या होगा, जो भी ऑप्शंस का प्रीमियम होता है उसमें एक टाइम वैल्यू भी होता है, तो जो टाइम वैल्यू होता है वो तेजी से इंक्रीज करेगा। एज ए रिजल्ट ऑप्शंस का प्रीमियम भी आपका तेजी से इंक्रीज करेगा। यानी अगर मार्केट आपके फेवर में भी आया, अगर मार्केट में मोमेंटम कम भी है, फिर भी ऑप्शंस का प्रीमियम काफ़ी तेजी से ऊपर जाएगा और जो ऑप्शंस का प्रीमियम है वो डीके होगा काफ़ी स्लो। तो अगर हम ऑप्शंस राइटिंग करते हैं तो ऑप्शंस प्रीमियम का डीके हमें फास्ट चाहिए, तभी हमें फास्ट प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, जो कि अगर आप सपोर्ट लेवल के पास ऑप्शंस राइटिंग करोगे तो वो काम होता हुआ नहीं दिखेगा। इसलिए जब सपोर्ट लेवल के पास विक्स रहता है तो आपको क्या करना, ऑप्शंस राइटिंग करना अवॉइड करना। उसके बाद जब इससे ऊपर भी रहता है, इसके ऊपर भी निकलता है, फिर भी आपको ऑप्शंस राइटिंग अवॉइड करना है। तो according to VIX options writing करना कब है, माइंड में क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा, चलिए इसका आंसर खोजते हैं। तो जब ये आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास रहे यानी जब विक्स आपका टॉप लेवल के पास रहे उस टाइम पे क्या करना, उस टाइम पे हमें OPTION SELLING करना है। क्यों? रीजन पता होना चाहिए और रीजन आपको दूसरे जगह भी फाइंड करना है कि जो मैं बता रहा हूँ सही है या नहीं है। अब देखिए ऐसा क्यों करना है, क्योंकि देखिए जब भी आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास आया, कितना टाइम रुका है, ज़्यादा टाइम नहीं रुका, यहाँ पे एक दिन रुका, यहाँ पे कुछ टाइम के लिए रुका है, यहाँ पे भी देखिए सिर्फ कुछ दिन के लिए रुका है। मतलब टॉप लेवल के पास आने के बाद क्या होता है, विक्स तेजी से नीचे साइड की तरफ गिरता है, यानी विक्स यहाँ पे नीचे गिर रहा होता। जब विक्स नीचे गिर रहा होता तो क्या होता, सबसे पहले जो हमें एक इंपॉर्टेंट चीज चाहिए था, डीके फास्ट होता है, यानी जो ऑप्शंस का प्रीमियम है वो काफी फास्ट डीके करता है। और यहाँ पे एक और बेनिफिट होता है, जो ऑप्शंस का प्रीमियम होता है वो काफी हाई मिलता है, यानी हम हायर प्राइस पे सेल कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑप्शंस का जो प्रीमियम रहता है वो काफ़ी लोअर लेवल पे रहता है, यानी यहाँ पे हमें ऑप्शंस में प्रीमियम ही बहुत कम मिलेगा। जहाँ पे यहाँ पे हमें अगर विक्स आपका इस लेवल पे है तो जिस ऑप्शंस का प्रीमियम दस रुपये होगा वो यहाँ पे लगभग आपका बीस रुपये के आसपास आ जाएगा, यानी दस रुपये यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा मिलता हुआ दिखता है। तो एज ए रिजल्ट यहाँ पे हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और जब विक्स आपका ऊपर से नीचे आएगा तो प्रीमियम डीके भी फास्ट होता हुआ दिखेगा। इसी के लिए जब आपका टॉप के आसपास रहे या रेजिस्टेंस लेवल के आसपास रहे विक्स, आपको सेलिंग करना। चार्ट में क्या देखना है, चार्ट में अगर एक पार्टिकुलर रेंज में मार्केट मूव कर रहा है तो रेंज के बीच में होना चाहिए, पहला कंडीशन हो गया। दूसरा कंडीशन विक्स पे आएंगे, विक्स आपका कहाँ पे होना चाहिए, टॉप के आसपास यानी रेजिस्टेंस लेवल के आसपास होना चाहिए। ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करता है तो हम OPTION SELLING करेंगे। और अगर आप यहाँ पे OPTION SELLING करेंगे तो TRAP से बच सकते हैं। अगर आप इसके आसपास OPTION SELLING करेंगे तो TRAP होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। आप यहाँ पे सेल करके प्रॉफिट बना सकते हो, अनडाउटली OPTION SELLING में कहीं पे भी प्रॉफिट बनाया जा सकता है, लेकिन अगर आप दस बार प्रॉफिट बनाते हो और एक गलती करते हो, सारा का सारा प्रॉफिट मैनेज हो जाएगा और आप ओवरऑल लॉस में आ जाएंगे। इसलिए सावधानी के साथ ट्रेड करना होता है। अब यहाँ पे हमारा तीसरा नंबर आता है option चेन का। हमने सारा कुछ डिसाइड कर लिया, उसके बाद हम आएंगे option चेन पे ये करने कि हम किस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शंस को सेल करें। अब दो कंडीशन सेटिस्फाई हो गया कि हमें ऑप्शंस राइटिंग के लिए जाना, OPTION SELLING के लिए जाना। अब हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि किस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का OPTION सेल करना। ऐसा तो नहीं है कि हम आंख बंद करके उंगली रखेंगे, जिस स्ट्राइक प्राइस पे आ गया उसको सेल कर देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अब देखिए option चेन में आपको क्या देखना, सबसे पहले कॉल साइड की तरफ देखना है कि सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे दिख रहा है। 15,700 के लेवल पे सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। फिर हमें PUT साइड की तरफ आना और इधर देखना है कि सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें कहाँ दिख रहा है। इधर आपको 15,000 के लेवल पे दिख रहा है आज की डेट के अकॉर्डिंग, यानी 16 जून के अकॉर्डिंग। अब इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखा वो कहाँ पे हो रखा, 15,000 के लेवल पे। और जो सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखा वो कहाँ हो रखा, 15,700 के लेवल पे। मतलब जो PUT WRITERS हैं और CALL WRITERS, सबको क्या लगता है? CALL WRITERS को लगता है कि मार्केट 15,700 से ऊपर नहीं जाएगा और PUT WRITERS को लगता है कि मार्केट 15,000 से नीचे नहीं जाएगा, यानी मार्केट आपका इसी रेंज के बीच में ट्रेड करता हुआ देखिएगा, ऐसा PUT WRITERS और CALL WRITERS दोनों का मानना है। तो क्या करेंगे, इस पार्टिकुलर रेंज के बीच का हम ऑप्शंस सेल नहीं करेंगे, चाहे CALL OPTIONS हो या PUT OPTIONS हो, इस पार्टिकुलर रेंज के बीच का हम OPTION सेल नहीं करेंगे, OPTIONS राइट नहीं करेंगे। ये क्लियर हो गया। इसके बीच में करोगे तो TRAP में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। यहाँ पे TRAP में फंसने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि अगर मार्केट पंद्रह तीन सौ पचास पे है, आप पंद्रह पाँच सौ या पंद्रह छः सौ का CALL OPTION सेल करते हो, यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, CALL राइट है पंद्रह सात सौ पे, अगर पंद्रह सात सौ पे भी आए तो आपका पोजीशन रिस्क पे चला जाएगा और आप अच्छे खासे लॉस में रहोगे। तो फिर इसके बीच वाला स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं करना है। तो फिर हमें सेल कहाँ पे करना, जहाँ पे सबसे ज़्यादा CALL राइटिंग हो रखा है वहाँ पे भी नहीं करना, उससे आपको ऊपर आना है, यानी उससे 100 पॉइंट ऊपर पंद्रह आठ सौ के CALL OPTIONS को यहाँ पे हम सेल करना प्रेफर करेंगे। यानी यहाँ पे हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे OPTION सेल करने के लिए पंद्रह आठ सौ का, ठीक है। वहीं PUT में 15,000 है तो यहाँ पे हम इससे 100 पॉइंट नीचे 14,900 के स्ट्राइक प्राइस का PUT OPTIONS हम सेल करना प्रेफर करेंगे। अब यहाँ पे हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ से नीचे आता है 15,000 के लेवल पे सबसे ज़्यादा PUT राइटिंग हो रखा, मतलब जितने भी PUT WRITERS वो दम लगाएँगे कि मार्केट 15,000 के नीचे ना जाए, क्योंकि जाएगा तो नुकसान होगा। इसलिए क्या करेंगे, अगर मार्केट तेजी से आ रहा होगा तो उसको स्लो करेंगे और थोड़ा बहुत यहाँ पे रोकने की कोशिश करेंगे। तो मार्केट यहाँ पे अगर आपको रुकता है तो फिर भी आपके पास अच्छा खासा 100 पॉइंट का मार्जिन है, और अगर आप प्रीमियम को ले रहे तो लगभग आपका 150 से 200 पॉइंट का मार्जिन मिल जाएगा, यानी आपको सोचने का अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा। फिर आप चाहो तो इसको थोड़े बहुत लॉस में हटा सकते हो या नहीं तो इसको एडजस्ट कर सकते हो। क्लियर हो गया। सिमिलरली CALL साइड की तरफ होगा कि अगर मार्केट आपका अप साइड की तरफ आ रहा है तो ये सारे CALL WRITERS मिलके मार्केट को स्लो करने की कोशिश करेंगे, मार्केट को ज़्यादा ऊपर जाने नहीं देंगे, वो कोशिश करेंगे कि मार्केट इससे ऊपर ना आए। अगर फिर भी मार्केट ऊपर आता है तो मार्केट को ऊपर आने में टाइम लगेगा और आपके पास अच्छा खासा 100, 150, 200 पॉइंट तक का मार्जिन रहेगा और उसमें आपके पास टाइम रहेगा कि सोच सकते हैं और आप वहाँ पे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। पहला चीज़ ये हो गया। अगर मार्केट आपके अगेंस्ट चला गया, आज हमने देखा कि 15,000 के लेवल पर सबसे ज़्यादा क्या है, PUT साइड की तरफ CALL राइटिंग है और CALL साइड की तरफ आपका CALL राइटिंग हो रखा है पंद्रह सात सौ के लेवल पे। लेकिन OPTION चेन में डेली डेटा चेंज होते रहता, तो आपने चौदह नौ सौ के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन सेल किया। लेकिन अब क्या हो गया, सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो अगर हमें चौदह नौ सौ के नीचे देखने को मिल गया, यानी ये हमें 14,800 के लेवल पे देखने को मिल गया, तब हम क्या करेंगे, तब हमारे पास यहाँ पे अच्छा खासा पैसा होना चाहिए। यानी अगर आप ऑप्शन राइटिंग करते हैं तो पैसा आपके पास लिमिटेड नहीं होना चाहिए। जितना पैसा मार्केट में लगा रखें उसका दो गुना या तीन गुना पैसा आपके Demat account में होना चाहिए, बैंक में भी नहीं, Demat account में अवेलेबल होना चाहिए। तो अगर मार्केट आपका चौदह आठ सौ के लेवल पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो जाता है, इसका मतलब है कि हम इस पुट राइटिंग को यानी इस स्ट्राइक प्राइस को सेल किए हुए हैं, उसके अलावा यहाँ पे हम इससे नीचे एक और 14,700 के स्ट्राइक प्राइस के पुट ऑप्शंस को भी हम सेल करेंगे। ऐसे ही अगर नीचे चलते जाएगा तो हम इसके नीचे और सेल करते चलेंगे। तो इतना पैसा आपके पास होना चाहिए ताकि आप यहाँ पे एडजस्टमेंट कर सको। ज़्यादा करना नहीं पड़ता, दो तीन बार यहाँ पे मैक्सिमम करना पड़ता, तो उतना पैसा होना चाहिए। सिमिलरली अगर आज के डेट के अकॉर्डिंग पंद्रह सात सौ पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखा है, तो अगर ये कॉल राइटिंग इंक्रीज होकर पंद्रह आठ सौ पंद्रह नौ सौ पे हो जाता है, तो हमें यहाँ से ऊपर पंद्रह आठ सौ पे होता है, पंद्रह नौ सौ के कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे, पंद्रह नौ सौ पे होता है तो सिक्सटीन थाउजेंड के कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे। थोड़ा बहुत यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट करना होगा। तो ऑप्शंस राइटिंग उन्हीं लोगों को करना है जिनके पास एडजस्टमेंट के लिए भी पैसा हो। ये भी चीज़ आपको समझना, अदरवाइज यहाँ पे आप TRAP हो जाएंगे, फिर आपको लॉस में निकलने से कोई नहीं बचा सकता, फिर आपको लॉस में निकलना ही पड़ेगा। इसलिए ये सारा काम आपको करना होगा। यहाँ पे आपको सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आपको क्या क्या देखना है, सबसे लास्ट में ऑप्शन चेन पे आना है। सबसे पहले यहाँ पे हमें देखना है प्राइस एक्शन को। देख सकते हैं एक रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है, तो सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल के पास रहेगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पे भी देख सकते हैं रेजिस्टेंस लेवल के पास है तो ट्रेड नहीं करेंगे, सपोर्ट लेवल के पास है तो ट्रेड नहीं करेंगे। और यहाँ पे अगर हम रिसेंट एग्जांपल देखें तो जबरदस्त एग्जांपल देखने को मिला। देखिए मार्केट यहाँ पे आपका लास्ट तीन दिन से एकदम सपोर्ट लेवल के पास ट्रेड कर रहा था, और जो भी लोग इसके नीचे का क्या किए होंगे, पुट राइटिंग किए होंगे, चाहे कितना भी नीचे क्यों ना चले जाए। यहाँ पे आप 15,500 क्यों ना चले जाए या फिर 15,400 क्यों ना चले जाओ, आप इतने नीचे का भी पुट ऑप्शंस अगर आपने सेल किया होगा तो आज एक्सपायरी डे के दिन आपको अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ा होगा। इसलिए जब मार्केट आपका सपोर्ट लेवल के पास या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास रहे तो आपको क्या नहीं करना, ऑप्शंस राइटिंग अवॉइड करना। और ये मैं क्यों बताया, उसका काफ़ी सटीक एग्जाम्पल हमें अभी रिसेंट टाइम्स में कई बार देखने को मिला है। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे आपको सिस्टमैटिक करना है। देखिए हमने बीच में क्यों बोला है, यहाँ पे भी देख सकते हैं, बीच में यहाँ पे आया। जब मार्केट यहाँ पे अगर आप सेल करेंगे तो आपको तीन दिन का टाइम मिला है और इस तीन दिन में आपके पास प्रॉफिट मिल रहा है। अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा तो यहाँ पे आप एग्जिट करने का अच्छा खासा मौका मिलेगा। और अगर आप OPTION SELLING करते हैं, दो दिन भी मार्केट अगर आपका रेंज बाउंड रह जाता है तो आपको प्रॉफिट आ जाता है। इसलिए यहाँ पे अगर आप सेलिंग करेंगे, ऑप्शंस राइटिंग करेंगे तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिलता है। लेकिन अगर आप यहाँ पे ऑप्शन सेल करेंगे तो दो दिन का टाइम मिला, तीसरे दिन मार्केट आपका गिरा, किसी भी कंडीशंस में आपको एम टू एम के बेसिस पे प्रॉफिट नहीं मिल सकता है। इसलिए आपको ये सारा कुछ सतर्क होकर देखना है और ऑप्शंस राइटिंग में काफ़ी सावधानी के साथ ट्रेड करना। अगर आपके पास एक्सपीरियंस ना तो आप ट्रेड ना करो। तीन चीज़ देखना, ये हो गया विक्स देखना है और ऑप्शन चेन देखना है। तो दोनों कंडीशन, अगर ये कंडीशन और विक्स वाला कंडीशन सेटिस्फाई हो तभी आप ट्रेड ले, अदरवाइज ट्रेड ना ले। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।